Assalamualaikum class Last class में हम लोगों ने इस chapter की reading की थी और book की एक एक्सरसाइजिस की थी आज हम इसके questions आज़र करेंगे आपने अपनी notebook में सबसे पहले margin line जो करने हैं फिर date and name mention करके उपर chapter name mention करना है then हम questions आज़र लिखेंगे ठीक है स्वाल नमबर एक है हमारे पास इस काइनात का खालिक और मालिक कौन है तो इसका जवाब है इस काइनात का खालिक और मालिक अल्ला है स्वाल नमबर दो अल्ला ताला पर इमान लाने से क्या मुराद है अल्ला ताला पर इमान लाने का मतलब है कि सच्चे दिल के साथ और बगएर शक्त के सिर्फ अल्ला को अपना रब और माबूद तस्लीम किया जाए माबूद में अबादत करने वाला जिक है जिसकी अबादत की जाती है क्या अल्ला का कोई शरीक हो सकता है नहीं अल्ला का कोई शरीक नहीं हो सकता वो वाहिद लाशरीक है साल नमबर चार है क्या ये काइनात खुद बो खुद बजूद में आ गई थी नहीं ये काइनात खुद बो खुद बजूद में नहीं आई है जिस तरह काइनात में रोज मारा की इस्तमाल की चीज़ें खुद बो खुद नहीं बनी है बलके इन्हें किसी ना किसी ने बनाया है जैसे मकान जिन में हम रहते हैं या सड़कें जिन पर हम सफर करते हैं वो किसी ना किसी इनसान ने बनाई है इसी तरह सूर्ज, चांट, सितारे, पहाड, दर्या, समुन्दर और पुद्धे बगरा अल्ला तला की बनाई हुई चीज़े हैं ठीक है इसके बाद हम नेक्स्ट आपके बुक पे आ जाते हैं बुक का पेज नंबर 6 ओपन करें ठीक है यहाँ पे सूरा-कद्र है ठीक है इसकी मैं रीडिंग करके आपको बताऊंगी इसको पढ़के बताऊंगी फिर आपने इसको पढ़ना है इसको जबानी याद भी करना है ठीक है बिसमिल्ला रुक्मार रुर्वाहीम इन्ना अंजलनाहु फी लैलति अल्कद्र वमा अद्राकमा लैलतु अल्कद्र लैलतु अल्कद्री खेर मिन अल्फ शह तनजलु अल्मलाइकत वर्वु फीहा बिस्दी रबिहीम मिन कुल अम्र सलामु हिया हत्ता मतला इल्कद्र एक बार मैं फिर इसको पढ़ती हूँ इन्ना अंदल्लाहु फी लैलति अल्कद्र वमा अद्राकमा लैलतु अल्कद्र लैलतु अल्कद्री खेर मिन अल्फ शह तनजलु अल्मलाइकत वर्वु फीहा बिद्नी रबिहीम मिन कुल अम्र हिया सलामु हिया मतला इल्फ ज्र ठीक है आपने इसको पढ़ना है और इसको याद भी करना है कि मैं इसका तर्जमा पढ़ती हूँ हमने इस कुरान को शब कदर में नाजल किया है और तुम क्या जानो के शब कदर क्या है शब कदर हजार महिनों से बेतर और अफजल है उतरते हैं फरिष्टे और रूप इसमें अपने रब की हुकम से और सलामती है इस रात में तलू और सुबा तक ठीक है अब आपने इसको याद करना है और जो काम आपको दिया गया है इसको आपने नीट और कीन अपनी कॉपी में उतारना है ठीक है